दोस्तों नमस्कार स्वागत है आपका यूटूब चैनल इबिटिक में इस वीडियो में लोग बात करेंगे टिजटी पुजटी तदर्थ सिचकों को लेकर के एक बड़ी अपडेट के बारे में आप लोग जानते पूरे उत्तर प्रदेश में जो मादमिक विद्यालियों के मेनेजर होते हैं उनकी तरफ से ये तदर्थ सिचक रखे जाते रहे हैं और उनको लेकर के हारी में सुप्रीम कोट के द्वारा और कई अन्यादेशा जिसके तहत अब जो भी तदर्थ सिचक टिजटी पिजटी एक्जाम पास नहीं कर पाएगा जो 2000 के बाद नियुक्त हैं ऐसे सभी तदर्थ सिचक बाहर कर दिये जाएंगे यानि ये वेतन लेने के हकदार नहीं रहेंगे सारा मामला आप लोग भली बात समझते हैं लेकिन इन तदर्थ सिचकों को विन्यमती करण को लेकर के जो अधिकारी हैं वो लगाता है इनके फेवर में रहे हैं सासन भी कह इनके फेवर में रहा है तेकिन अब जो अपडेट है उसके तहत एक बड़े अधिकारी पर गाज गिर चुकी है सरकार की तरफ से पताया गया है कि इनकी तरफ से विवाग को बदनाम किया गया हजारो करोणों रुपए फाल्तू में खर्च हुए सरकार के और जो मानहान तो इन सब चीजों को देखते हुए सरकार ने इनके ऊपर कारवाई कर दिये यहां पर आप लोगे पत्र देख पा रहे होंगे उत्तर प्रदेश सासन मादमिक सिच्छा अनुभाग 6 की तरफ से 15 अपरल को जारी किया गया है और यहां पर देखिए बताया गया है स्री अर् मर्ण की जांच के संबन्द में नुभाग 63 मैंपर नजेशा की साथ पिसासान अरी मंडल यहां कि की इसách चांच क्या उप्लब्द कर्वाई गई है आपको बताते 3 म मार्च 2023 को इनके ऊपर जांच की आ verme दिए गए थे जिसमें दो वरिष्ट अधिकारी सामिलते उन्हें जाच करके आख्या सासन को प्लब दगराने के लिए कहा था और जब यहां पर जाच हुई तो स्रीय और विंद कुमार पांड़े जो कि संयुक्त सिच्छा नदेशक है अवयद्या मंडल के इनके उपर कई सारे मामले जो है उनकी पुष्टी हुई है कई सारे ऐसे तदर सिच्छक हैं जिनको अवयद रूप से यह विनमती करण उन्हें किया और जब मामला संग्यान में आने पर कुछ इन्होंने तदर सिच सिच्छकों को दो कोड चले गए इसमें सरकार के बहुत सारे पैसे खर्च हुए बिवाग का नाम बदनाम हुआ और कई सारे इनकी ऊपर आरोफ है यहां पर देखिए मैं कुछ चीजे में पॉइंट बताता हूं तो यहां पर देखिए बताया गया है कि जांच में सिच्छकों की पत्रवाली के परिषण में पाया गया किसरी पंडे दौरा यहां पर देखिए मैं विन्यमिति करण के हगदार नहीं होंगे कि नर्देशों का पालन नहीं किया है यहां पर देखिए बताया गया कि 22 जुलाई दुजारेक्टी से अधतन उनहत्तर तदर सिच गई है ठीक है अवैध रूप से विन्यमिति करण की कारवा नहीं के दिवरत की गई और नीचे यहां पर देखेंगे तो और कई सारे मामलें यहां पर बताये गई हैं ठीक है जो के बिरुद्ध है और इसमें देखें यहां पर बताया गया है कि स्रीपांडे के उक्त कृत्त से ना केवल माद्मिक संवरुमाणि नयाले में योजित वादों की संख्या में ब्रद्दी हुई हैं बलकि इन वादों की प्रभावी पैरवी करने में सासन द्वारा धन की भारी छती भी हो रही है साथी मानुवी संसादनों का भी दुरुपयोग हो रहा है सुरिपांडे जी का क्रत्य उत्तर प्रदेश सरकारी कर्मचारी आचरांडे मौली के नियम तीन का इसपष्ट उलंगन है यहां पर देखो नीचे बताया गया है कि जानबूज करके इस तरह किये गए इनके दौरा अनुचत लाब लेने के लिए यह सारी चीज़े की गई है और इसमें बहुत सारा सरकार का जो धन खर्च हुआ यहां पर देखी बताया गया है कि प्रसंगत प्रक्राण में स्री अर्विंद कुमार पांडे संतु सिच्छन देसक अयुद्ध्य मंडर अयुद्ध्य द्वारा किये गए अनियमित अवै देवी नियमती करान जिस राजकोस को करोनर रुपय की च्छती हुई है इसमें ठी मिलाकर के सासन द्वारा इनको अब निलंबित कर दिया गया क्योंकि सीधे तवर यहां पर भरष्टाचार का आरोप इनके उपर लगा है पैसे लेकर कि इनों ने जो है अवैद निमती कर्ण किया और सरकार की नीत या आप लोग जानते हैं भरष्टाचार की पर तिस जीरो टॉलरेंस की नीत सरकार की है और इस वजह से इनको यहां पर निलंबित कर दिया गया है और यह एक बड़ी करवाई यहां पर देखने को मिल लई है और आपको बता दें कि जो भी तदर सिचक 2000 के बाद नियुक्त किये गए हैं तिजिटी पिजिटी की खुली बढ़ती से उनको आने का मौका मिला था लेकिन बहुत कम तदर सिचक हैं जो परिच्छा क्वालिफाई कर पाई हैं ज्यादतर परिच्छा क्वालिफाई नहीं कर पाई हैं और जो तदर सिचक परिच्छा क्वालिफाई नहीं कर पाई हैं सीधे तोर पर उन तदर सिचकों की सेवा समा करने के आदेश माननी सुप्रीम कोट ने दिये और उन पदों को फ्रेश टिजिटी पजिटी के बिट्थियों के द्वारा भरे जाने की बात कही गई है लेकिन आज भी इस्थती यह है कि अभी तक उन तदर्सिचकों को हटाया नहीं गया है सरकार मांदेब पर उनको रखने पर बिशार कर रही है और आज भी वो तदर्सिचक कारत हैं तो यह बड़ी अपडेट अब देखना होगा कब यह तदर्सिचक जो भी कार कर रहे हटेंगे और कब इन पदों को पिजिटी पिजिटी की बढ़ती में जूड़ा जाएगा आकि आप लोगों को क्या लगता है कमेंट बॉक्स अपने विचार जरूर बताईएगा आप लोग जानते हैं कि वर्तमान में ट्रिजिटी पिजिटी बढ़ती दोज़र बाइस का विग्यापन जारी किया गयता है पर इच्छा अब तक नहीं हो पाई है और अभी हाली में कुछ दिन पहले अपडेट है कि मा जड़ा बेरोजगर सतियां पर शेहनित होंगी लेकिन इस पर आप लोग जानते हैं पूर्टल खुलवा करके यह चिन मंगाने की आदेश दिये गए थे लेकिन अभी तक इस कड़ी में कोई भी कारवाही नहीं हुई हलां कि आस्वासन जरूर मिला है कई जगे से आस्वास अन्होंने भी आदेश दिया था कि हम पदों की संख्या में ब्रद्धी करेंगे पोर्टल खुलेगा तेकिन कभी खुलेगा यह अभी किसी को कुछ नहीं बता है तो उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आया होगा आने होगाई टाइम पर जो कुछ भी अपडेट मिलेगी चैनल के माद देम से आपको अपडेट करते रहेंगे फिलाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ना धन्यवादा